तुम्हारी ज़िम्मेदारी बहुत अच्छी है, पर उनको ये भी तो बताओ कि जितने भी स्टूडेंट भारत में समण हैं वो सारे भाई हैं और तुमको इकट्ठा होकर रहना है। अगर तुमने उनको इकट्ठा रहने के लिए नहीं बोला और तुमने उनको दिमाग में ये बात नहीं डाली कि
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
आज वीरवार हो गया, सिर्फ हमारे पास में दो दिन और रह गए, शुक्रवार और शनिवार। पंद्रह तारीख को हम सारे मिलेंगे, पंद्रह मई को। <clears throat> इसमें जो टाइम ग्यारह बजे लिखा हुआ है ये पहला था, अभी टाइम नौ बजे का है, क्योंकि नौ बजे आनापान होगा और जो बुद्ध पूर्णिमा की पूर्व संध्या है वहां जितने भी विपस्सी लोग हैं वो सारे के सारे मैनेज करेंगे और जिनको vipassana करनी है वो चालीस पैंतालीस मिनट की vipassana के लिए नौ बजे आ जाएं, बल्कि नौ बजने पे पांच मिनट पे आ जाएं तो अच्छा रहेगा। vipassana साधना होगी तो सारा सारा वातावरण बहुत बढ़िया महक से भर जाता है। ऐसा vipassana साधना जो लोग करते हैं वो महसूस करते हैं, मैंने भी किया है। एक बात जो खास इस पूरे के पूरे कार्यक्रम के दौरान में और पिछले एक साल से देखी जा रही है, जैसे जैसे इकट्ठे होते जा रहे हैं हम लोग, सारे बैरियर तोड़ के, सारे ग्रुप तोड़ के, सारे संगठन तोड़ के, सारी जितनी भी पुरानी चीजें थी जो हमको रोकती थी उनको तोड़ के, वैसे वैसे कुछ लोग हमारे अपने लोगों के बीच में वैमनस्य, विरोध या जो जहर कह सकते हैं जिसको, या जिसको लड़ाई कह सकते हैं, या जिसको एक तरह से हम नफरत कह सकते हैं, वो फैला रहे हैं और वो बढ़ा रहे हैं। उन लोगों से कुछ सवाल हमारे बनते हैं कि आप समण समण के अंदर ये नफरत और ये वैमनस्य, ये विरोध और ये जो झगड़ा या ये जो दुश्मनी है वो क्यों फैला रहे हैं, क्यों प्रचार कर रहे हैं, क्यों ऐसा कारण है, क्या कारण है। और ये जो बात हो रही है ये इसलिए हो रही है क्योंकि समण संघ ये कहता है, और समण संघ बहुत पहले से ये कहता है, और समण संघ जब शुरू शुरू से बुद्ध से भी बहुत पहले से बना, तो इसके अंदर कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। आपने ध्यान दिया होगा कि आज तक भी जब से समण संघ की संगति आरंभ हुई है, समण संघ ने कभी ये नहीं कहा कि समण संघी को वहां नहीं जाना, समण संघी वहां नहीं बैठेगा, समण संघी किसी संगठन में नहीं जाएगा, समण संघी किसी विचारधारा पे बातचीत नहीं करेगा, या समण संघी वहां जाके अपना विचार नहीं रखेगा, या वहां बोलेगा नहीं, या कहीं जा नहीं सकता, या कहीं आ नहीं सकता। कोई रिस्ट्रिक्शन ऐसी है नहीं।
बल्कि पानीपत के अंदर जो पहली संगति लगी थी, हाउस लगा था, उसमें ये नियम पास हुआ था कि समण संगी जो भी होगा, वी द पीपल का जो भी आदमी होगा, वो सारी सभाओं में जाएगा, सारे कार्यक्रमों में जाएगा, सारी मीटिंगों में जाएगा, चाहे वो किसी समण में, चाहे वो किसी भी व्यक्ति की है, चाहे वो किसी भी cast की है, चाहे वो किसी भी संत की है या किसी महापुरुष की है या कोई भी कार्यक्रम है, वो वहाँ जाएगा, उनको जाके वहाँ स्टडी करेगा, देखेगा कि आखिर इनको आपस में मिलने से रोकता कौन है, क्या कारण है कि ये आपस में नहीं मिलते, और वहाँ अपनी संघ की बात रखेगा और बताएगा कि संघ के अंदर सब लोगों का स्वागत है, संघ सबका है और संघ की सदस्यता सबके पास है और सारे के सारे लोग जन्मजात संघी हैं, ये उनको बताएगा। और संघ में कोई पैसा या फीस कभी नहीं ली जाएगी, ऐसा बताएगा। ये मैसेज सब लोगों ने बताना शुरू किया और हजारों लोगों ने इसको लगातार लगातार, और इतनी सारी वीडियोस गई और हम साल से ज्यादा ऊपर हो गया और छोटी छोटी मीटिंग्स लग रही हैं, 600 से ज्यादा हमारी एक्चुअल मीटिंग हो गई, 700 से ज्यादा हमारी वर्चुअल मीटिंग हो गई और अब तो काम बहुत तेजी से चल रहा है, पोस्ट जा रही है हजारों, तो सब लोग पोस्ट को आगे भेजते हैं, बढ़ाते हैं, तो कहीं ना कहीं जाती है। तो जितने भी जागरूक लोग हैं उन सबको ये पता चल गया कि कोई संघ हमारा है, हम समण हैं और समणों का ये संघ है और इसकी जो कंडीशन और इसकी जो बात है और इसकी जो नियम है, जो विनय है, उन्हें देख के उनको पसीना आ रहा है, वो घबरा रहे हैं। तो घबराहट में उनको कोई अच्छा काम नहीं सूझ रहा है, घबराहट में उनको वो काम सूझ रहा है जो उन्होंने मनुवाद से सीखा, जो मनुस्मृति से सीखा। क्या सीखा? जो अपने मेंबर हैं उन पर रिस्ट्रिक्शन लगा दो, जो अपने संगठनों में लोग काम कर रहे हैं उन पर पाबंदियाँ लगा दो, उन पर एक बैरियर लगा दो, उनको निर्देश जारी कर दो कि समण संघ की पोस्ट ग्रुप में आएगी तो उसको निकाल दिया जाएगा, समण संघ की मीटिंग में कोई जाएगा नहीं, समण संघ की कोई बात नहीं करेगा और करेगा तो उल्टी उनको सिखानी और बतानी है। और वो लोग सारे के सारे एक साथ खड़े हो गए। मैंने आपको बहुत पहले बताया था कि जब हम समण संघ के कंसेप्ट को बताएँगे और ये कंसेप्ट लगातार लगातार आगे जाएगा तो सबसे पहला जो विरोध आएगा वो समण से आएगा, समण बाहर से नहीं आएगा विरोध, वो समण लोग समण लोगों का विरोध करवाएँगे। जो अच्छे लोग हैं, जो संगठनों में काम करते हैं, जिनको चंदा देते हैं, उनको तो पता ही नहीं बेचारों को कि उनके साथ हो क्या रहा है। पर जो चालाक लोग हैं, जो संगठन चलाते हैं, जिनको नेता बनने का शौक है और जो दिन में 10 बार माला फेरते हैं कि हम नेता नहीं है, नेता नहीं है, नेता नहीं है, नेता नहीं है, और नेतागिरी के सारे ऐब उनके अंदर भरे हुए हैं, जो पूरे दिन ये कहते हैं जी हम तो नाम के अध्यक्ष हैं, नाम के जनरल सेक्रेटरी हैं, वो अपने जनरल सेक्रेटरी, अपने अध्यक्ष पद को कभी छोड़ना नहीं चाहते, चाहे उसके लिए जान देनी पड़ जाए, चाहे संगठन के टुकड़े करने पड़ जाए, चाहे कुछ भी करना पड़ जाए। जो लोग पूरे दिन ये कहते हैं कि सामाजिक हम काम कर रहे हैं और समाज का पैसा समाज के काम आता है, वो सारा पैसा अपने हित में लगा लगा रहे हैं, वो लोग सारे के सारे एक साथ उठ खड़े हुए। और मैंने आपको ये भी बताया था कि वो इकट्ठे होने का नाटक करेंगे पर इकट्ठे नहीं हो पाएंगे। तो आने वाले समय में वो इकट्ठे होने का नाटक करेंगे कि हम इकट्ठा कर रहे हैं, इकट्ठे हो रहे हैं। और कुछ लोगों ने तो समण नाम से फेसबुक पे पेज, समण भारत, समण ये और समण के नाम से संगठन भी आने वाले हैं, और संघ जिनके पीछे लगा हुआ है वो लोग कहेंगे जी कि पहला संघ तो हमारा है, जबकि उन्हें संघ की जो रूल्स हैं, जो संघ के नियम हैं, जो संघ के जो दस अमत नियम हैं, जो गोल्डन रूल है, उनके बारे में कुछ नहीं पता और वो उनको कभी जिंदगी में मान नहीं सकते। क्योंकि सबसे पहला जो काम है उसमें वो चंदा बंद करने का है, और चंदा बंद करते तो उनकी आत्महत्या हो जाएगी। चंदा बंद करेंगे तो गाड़ी में पेट्रोल कैसे पड़ेगा, चंदा बंद करेंगे तो मोबाइल में रिचार्ज कैसे होगा, चंदा बंद करेंगे तो मोबाइल कैसे आएगा, चंदा बंद करेंगे तो फिर जहाज में कैसे उड़ेंगे, चंदा बंद करेंगे तो बड़ी बड़ी जो कार है उनमें कैसे चलेंगे, चंदा बंद करेंगे तो उनके बीवी बच्चे कैसे चलेंगे। इसलिए वो सिर्फ नाटक करेंगे पर संघ के किसी नियम को अपनाएंगे नहीं। और फिर क्या करेंगे, संघ के जितने नियम हैं उनकी अपने हिसाब से समीक्षा करेंगे, चर्चा करेंगे और लोगों के दिमाग में ये बात डालेंगे कि ये चीज खराब है, ये चीज ऐसे है, ये चीज वैसे है। वो हर संभव कोशिश करेंगे पर कामयाब नहीं हो पाएंगे। कामयाब इसलिए नहीं हो पाएंगे कि श्रीलंका के अंदर जो वहां की सरकार है, वहां की सरकार ने सरकार चलाने के लिए सारे वो काम किए जो गैर संवैधानिक काम थे और लोगों को महंगाई में झोंक दिया और वहां खाना पीना लोगों की परचेजिंग यानी खरीदने की क्षमता से बाहर हो गया, उनके पास पैसा नहीं हुआ, महंगा नहीं हुआ, तो लोगों ने वहां घर फूंक दिए और जो नेता है उनकी ठुकाई और पिटाई करनी शुरू कर दी। ये ऐसा ही ठीक काम जितने भी ये संगठन हैं और जो संगठन के पदाधिकारी हैं उनको समझ में आ रहा है कि हमारे साथ ऐसा होने वाला है और ऐसा होगा। ऐसा इसलिए होगा क्योंकि जो आश्वासन उन्होंने दिया और जो काम उन्होंने करने के लिए बीड़ा उठाया और जिस काम की उन्होंने फीस ली और जिस काम का चंदा लिया और जिस काम के लिए उन्होंने बुलाया हमें बार बार और जिस काम के लिए हम उनके सम्मेलनों में गए और जिस काम के लिए हम उनके झंडे लेके खड़े रहे, वो काम तो हुआ नहीं, वो तो उल्टा हो गया, सारे अधिकार चले गए और बच्चों को रोजगार नहीं और नौकरियां भी चली गई। हम करें क्या, खेत हमारे पास है नहीं, बिजनेस वाले हम है नहीं, दुकान हमारे पास है नहीं, ये सारा का सारा काम चलता रहा। इसलिए जो सारा सारा काम जो चलता है और जो चीजें चलती हैं उन चीजों में धर्म की आड़ ली जाती है, हमको हटाने के लिए, हमको खत्म करने के लिए कहीं पैसे की आड़ ली जाती है। तो अलग अलग देश देशों में अलग अलग चीजें चलती हैं, पर उन सबका जो सिस्टम है वो इस बात का है कि लोगों को सुख मिला या नहीं मिला, नेताओं को मिला।
तो जितने ये नेता हैं इनको लगातार लगातार सुख प्राप्त हो रहा है, इनके सुख में खलल हो रहा है। पर जो नेताओं को बनाने वाले हैं, जो संगठनों को बनाने वाले हैं, उनका सुख तो चला गया। तो जब उन्हें अपने सुख का ध्यान आएगा तो कुछ हमारे धार्मिक वो हैं संगठन है जो ये कहते हैं कि जब धर्म चारों तरफ फैलेगा तो सुख आ जाएगा। कुछ हमारे संगठन ऐसे हैं जो ये कहते हैं कि सरकारी कर्मचारी बचेंगे तो नौकरियां मिलेंगी तो सुख आएगा। कुछ लोग ऐसे हैं जो कहते हैं कि सामाजिक संगठन आगे बढ़ेंगे, बहुत सारे सामाजिक संगठन तो हमें सुख आएगा। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो ये कहते हैं दल बल बनेगा, समता सैनिक वगैरह बनेगा, सैनिक और आर्मी बनेगी तो सुख आएगा। कुछ लोग ऐसे हैं जो ये कहते हैं कि पॉलिटिकल अगर की मास्टर चाबी है और हम पॉलिटिकल में आएंगे तो सुख मिलेगा। और सारे एक्सपेरिमेंट फेल, फेल हो गए और बात नहीं बनी और सुख चला गया। तो सुख मांगने वाले जितने लोग हैं उन्होंने तो अपनी ड्यूटी पूरी की, उन्होंने तो अपना काम किया, पर जिन्होंने प्रॉमिस किया था उनसे नहीं हुआ और वो इसको मानते नहीं कि नहीं हुआ। तो ये ठीक ऐसे है कि जब किसी सरकार को गिरना होता है और अचानक रुपए की वैल्यू डाउन होती है या उसके यहाँ जो मुद्रा है उसकी डाउन होती है, तो और ज्यादा और ज्यादा पैसा छापा जाता है ताकि लोगों की जरूरत पूरी हो सके, और जितना ज्यादा पैसा छापा जाता है उतना ज्यादा गरीबी बढ़ती चली जाती है। ठीक वैसे ही सारा का सारा सिस्टम वही का वही है कि जितना जितना ज्यादा ये लोग टूटते जा रहे हैं और संगठन बनाते जा रहे हैं, उतने उतनी तेजी से हम ज्यादा परेशान होते जा रहे हैं, उतनी उतनी तेजी से हमारे सुख तेजी से गायब होते जा रहे हैं और उतनी उतनी तेजी से हमारे सारे सारे बच्चे बेरोजगार होते जा रहे हैं। पर ये लोग इकट्ठा नहीं होकर दे रहे और ये इकट्ठा होना चाहते भी नहीं, क्योंकि इनकी जो सुपरमेसी है, इनका जो प्रधानमंत्री वाला जो हिस्सा है, यानी जो प्रधान बनते हैं अपने यहाँ और जो ये राज, ये जो संगठन मंत्री बनते हैं अपने यहाँ, ये बड़ा दिक्कत पैदा करता है। इनको प्रधान बने रहना है, इनको जनरल सेक्रेटरी बने रहना है, इनको संगठन मंत्री बने रहना है। ये जो प्रधान और मंत्री वाला जो उनका खेल है उसको ये छोड़ना नहीं चाहते, जो पैसा मिलता है छोड़ना नहीं चाहते। इसलिए वो सारे के सारे लगातार लगातार विरोध बढ़ाएंगे और उनका विरोध बढ़ना शुरू हो गया। तो उन्होंने कहा जी कि वहां नहीं जाना है, बहुत सारी खबरें आ रही हैं, संगठन वालों ने मना कर दिया नहीं आना है। तो हम उनसे एक बात ये पूछते हैं कि भाई तुम जो संगठन में प्रशिक्षण देते हो, जिसको तुम कैडर बोलते हो कि हम कैडराइज हैं, हम उनको ट्रेनिंग दे रहे हैं, हम उनको प्रशिक्षित कर रहे हैं, तुम क्या प्रशिक्षण देते हो, तुम क्या सिखाते हो? जब तुम उनको सिखाते हो, जब तुम ये सिखाते हो कि हमारा ये दुश्मन है, ये हमारा टारगेट है, इससे हमें लड़ना है, तो तुम दोस्तों के बारे में नहीं बताते। तुम ये नहीं कहते कि जितने भी समण हैं वो सारे हमारे दोस्त हैं, तुम उनमें जाके बैठना या उठना। तो अधिकतर संगठनों का पता चला कि वो ये कम सिखाते हैं कि हमारा दुश्मन कौन है कौन नहीं है, वो ये ज्यादा सिखाते हैं कि ये जो बराबर में संगठन है इसमें मत जाना, ये संगठन वाला बड़ा खराब है, इसका नेता बड़ा खराब है, और वो संगठनों के बारे में ज्यादा बताते हैं ताकि हमारी जो आसामी है, हमारा जो सिखाया हुआ बंदा है वो दूसरे संगठन में ना चला जाए। इसलिए ये संगठन आपस में एक दूसरे के बहुत तेजी से विरोधी होते हैं। तो इन सारे संगठनों से हम ये बात कहना चाहते हैं कि भाई सारे संगठन जितने भी हैं, चाहे वो धम्म के हैं, चाहे वो भिक्षुओं के हैं, चाहे भिक्षुणियों के हैं, चाहे वो मठों के हैं, चाहे वो संतों के हैं, चाहे वो लड़कों के हैं, चाहे वो सरकारी कर्मचारियों के हैं, चाहे वो राजनीति के हैं, चाहे वो सामाजिक हैं, चाहे वो आर्थिक हैं, भाई तुम आखिर पूरे देश में एक साथ बैठोगे कहाँ? कौन सी जगह तुम्हारे पास ऐसी है जहाँ तुम एक साथ बैठ सकते हो? तुम हमें नाम बता दो, या तुम हमें यह बता दो कि तुम एक साथ बैठना चाहते भी हो या नहीं। क्योंकि आज तक सत्तर साल में तुम सबके मुँह से दो शब्द ये नहीं फूटे कि जी हम बाबा साहब के मरण दिन पे इकट्ठे बैठेंगे, बाबा साहब के जन्मदिन पे आज इकट्ठा कार्यक्रम करेंगे, या 26 नवंबर पर जो संविधान हमारा एक ही है तो हम एक ही कार्यक्रम लगाएँगे, या बुद्ध पूर्णिमा है तो एक ही लगाएँगे, या बाबा साहब की जयंती है तो एक लगाएँगे, या किसी महापुरुष का बर्थडे है तो एक लगाएँगे। तुम्हारे मुँह से ये आवाज नहीं आती निकल के, तुम्हारे मन में ये बात नहीं है, तुम्हारे कैडर में ये बात नहीं है, तुम्हारा प्रशिक्षण इस बात का नहीं है कि सारे भाई एक साथ बैठे हैं। तुम तो जो प्रशिक्षण देते हो वो इस बात का है कि हम तुमको ये सिखा रहे हैं कि ये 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 चीज ऐसे है, पर तुम रहना यहीं। तुम तो उनको अलगाव सिखाते हो, तुम तो उनको अलग अलग रहना सिखाते हो, तुम तो उनको तोड़ रहे हो। तुमने कब कैडर में ये बताया कि सारे भाई हमारे हैं? मैंने सत्तर साल में एक कैडर नहीं सुना आज तक ऐसा, जबकि किसी ने ये कहा हो कि भाई तुम सारे के सारे भाई हो, जहाँ हमारा भाई हो वहाँ तुम जाके बैठ जाना। कभी नहीं। तुम उसको जब सिखाते हो तो पहले ये सिखाते हो कि ये तुम्हारा संगठन है और इस संगठन के लिए मरना मिटना है। तुम कभी ये नहीं सिखाते कि ये समण सारे हमारे भाई हैं, इनके लिए मरना मिटना है। कितना बड़ा अंतर है। तो तुम सारे के सारे बैठोगे कहाँ, तुम्हारे पास जगह कहाँ है? और तुम्हारी तो तलवारें खिंची हुई हैं, तुम्हारे तो ईगो और अहम इतने बड़े हुए हैं, तुम्हारे तो अहंकार और निरंकार इतने ज्यादा बड़े हुए हैं कि तुम तो एक दूसरे की शक्लें देखना चाहते हो। तो तुम बैठोगे कैसे? और तुम तो बैठने की बात नहीं कर सकते। तो तुमको बैठाने के लिए कुछ चाहिए, और तुम्हें बैठाने के लिए वही चाहिए कि जब जब हमारा अस्तित्व खतरे में आया है तब तब हमारा संघ आगे आया है। यानी जब जब हमारे बच्चों की नस्लें खत्म होने वाली हुई हैं तब तब संघ निकल के बाहर आया है और उसने हमको बचाया है। ये वही संघ है, ये वही समण संघ है जो ये कहता है कि दुश्मन दुश्मन साथ बैठेंगे, इसके अंदर जितने विरोधी लोग हैं साथ बैठेंगे, सारे संगठन साथ बैठेंगे, सारे भिक्खु और सारे भिक्खुओं के चेले साथ बैठेंगे, सारे जो अलग-अलग धर्म का काम कर रहे हैं वो साथ बैठेंगे, सारे जो पार्टियों में जो नेता है वो साथ बैठेंगे, सारे जो लड़के हैं वो साथ बैठेंगे, सारे जो ग्रुप बना रखे हैं वो साथ बैठेंगे। क्यों साथ बैठेंगे और यहाँ क्यों साथ बैठ जाते हैं और आ भी रहे हैं? जो पंद्रह मई को आ रहे हैं वो अलग-अलग तरह के लोग आ रहे हैं, सब आ रहे हैं। क्यों बैठेंगे और क्यों बैठ सकते हैं? उसका कारण है, उसका कारण यह है कि संघ की पहली बात तो कोई भी जाति नहीं है, और जाति वाले आदमी को भगा देते हैं, बिल्कुल साफ भगा देते हैं कि संघ में जाति लेके आओगे तो दफा हो जाओगे, भागो यहाँ से, जरूरत ही नहीं आने की। संघ के अंदर कोई आपसे कुछ माँगता नहीं है, कोई पैसा नहीं माँगता, कोई चंदा नहीं माँगता, कोई रसीद नहीं करती, इसलिए डरने की कोई बात नहीं है। हो सकता है किसी के पास पैसे हो या नहीं। और संघ के अंदर कभी राजनीति नहीं होगी, इसलिए राजनीतिक लोगों को कोई खतरा ही नहीं है, क्योंकि कोई पार्टी की बात ही नहीं कर सकता, अपनी पार्टी की बात नहीं कर सकता, और संघ की पार्टी तो कभी जिंदगी में होगी ही नहीं।
और संघ के अंदर किसी भी हालत में कभी कोई संगठन बनेगा ही नहीं, यानी संघ तो संघ है, उसका कोई संगठन नहीं हो सकता, इसलिए सारे संगठन बैठ सकते हैं, किसी संगठन को कोई खतरा नहीं है, आ जाओ भाई, क्योंकि यहाँ तो कोई संगठन है नहीं। संघ कभी ये नहीं कहता कि संघ के लोग वहाँ जाएँ या ना जाएँ, संघ ये कहता है संघ के लोग सब जगह जाएँ और सारे लोग संघ में आके बैठे। और संघ के अंदर किसी भी हालत में कोई निर्देश नहीं दिया जाता किसी भी संगठन को या किसी भी राजनीतिक पार्टी को या किसी को बैठने के बाद में उनको ये कहा जाए कि हमारी बात मानो, ये भी नहीं कहा कहा जाता। करते रहो जो तुम्हें करना है, पर रहो साथ, रहो संघ में। तो संघ के अंदर दो विरोधी भी आसानी से बैठ सकते हैं और आ रहे हैं विरोधी, पंद्रह तारीख को विरोधी लोग भी आ रहे हैं जो आपस में एक दूसरे को खटकते रहते हैं। कोई राजनीतिक फ़ील्ड के अंदर है, कोई सामाजिक फ़ील्ड के अंदर है, कोई कोई धार्मिक फ़ील्ड के अंदर है, कोई धर्म के फ़ील्ड के अंदर है, वो भी लोग आ रहे हैं। क्योंकि पूरे भारत में अगर जाओगे और पूरी दुनिया में अगर जाओगे तो संघ ही एक ऐसा घर है जहाँ दो विरोधी, चार विरोधी, दस विरोधी साथ बैठ सकते हैं और खुशी से बैठ सकते हैं। क्योंकि यहाँ संघ का कोई लालच नहीं है, यहाँ संघ में कोई नेता नहीं है, यहाँ कोई व्यक्तिवाद नहीं है, यहाँ कोई तुम्हारे ऊपर नेतागिरी करने नहीं आ रहा, यहाँ कोई तुम्हारे ऊपर सुपर सुपरमेसी करने नहीं आ रहा, यहाँ सब बराबर है मामला और सबको अपना खर्चा अपने आप देना है, इसलिए भेद भी नहीं है और सब बराबर के है और कोई बात अगर कहनी हो तो कह सकते हैं मज़े से, कोई दिक्कत नहीं है। इसलिए ये घर बड़ा मज़बूत है, ये घर इतना बढ़िया, इतना इतना बढ़िया है कि यहाँ पूरा समाज और पूरा संघ और पूरा जितने भी समण है वो इकट्ठे हो सकते हैं और यहाँ किसी को फालतू भी नहीं लड़ने दिया जाएगा, कोई किसी की बुराई नहीं कर सकता, कोई किसी के बारे में कुछ कह कह नहीं सकता। ये चीज़ें संघ की सबसे खास बात है। इसलिए जितने भी संगठन हैं उनको जो डर है उनके नेताओं को इस बात का है कि इसकी जो पॉलिसीज़ हैं इसमें जो जाएगा, ये समुद्र है वो समुद्र में घुल जाएगा, वो मिल जाएगा। और बड़ी मुश्किल से उन्होंने अपनी कुछ आसामी, कुछ गुलाम, कुछ उन्होंने चंदा इकट्ठा करने वाले अपने कार्यकर्ता, कुछ पैसा इकट्ठा करने वाले लोग, कुछ उन्होंने कुर्सियाँ लगाने वाले लोग बड़ी मुश्किल से तैयार किए थे बाबा साहब के नाम पर डर दिखा दिखा के। अगर वो संघ में चले गए और संघ की मीटिंग में आ गए तो फिर वापस नहीं आएँगे। और ये बात सच है, ये बात इसलिए सच है, मैं छोटा सा उदाहरण आपको बताता हूँ कि एक व्यक्ति आया बुद्ध के पास और बुद्ध को गालियाँ बकने लगा। तो बुद्ध से कहने लगा ये क्या है और ये क्या है, इसके बारे में बताओ और उसके बारे में बताओ, पहले ये बताओ और ये चीज कैसे होती है और वो चीज कैसे होती है। तो बुद्ध ने कहा कि भाई पहले तुम ये सीखो कि ये जो टेक्निक है क्या है, ये मन को शांत रखने की, ये खुश रहने की टेक्निक क्या है, ये सीखो। तुम्हारे सारे प्रश्नों के जवाब मैं उसके बाद दूँगा। तो उसने कहा ठीक है, अगर तुम्हारी ये कंडीशन है तो मैं तुम्हारा जो सीख लेता हूँ, जो तुमने ये सिखाते हो उसके बाद पूछूँगा। तो वहाँ बराबर में दूसरा भी था, उसने कहा जो पूछना अभी पूछ ले, जब तू ये सीख लेगा तो पूछने लायक बचेगा नहीं। तो उसने कहा ऐसा क्यों? कह रहा सब समझ में आ जाएगा, फिर क्या पूछेगा, फिर तो तुझे खुद तू बताने वाला हो जाएगा, फिर तो तू खुद समझ में आ जाएगा। ये संघ ऐसा ही है, बाहर से लोग आ रहे हैं, पूछ रहे हैं, देख रहे हैं, जान रहे हैं, पर इनके जो बाहर संगठन है उनके नेताओं को ये पता है कि संघ में जो गया वो वापस नहीं आता, वो संघ में जाके विलीन हो जाता है, वो संघ में जाके घुल जाता है और वो संघ का हिस्सा बन जाता है और संघ day by day day by day बड़ा हो रहा है। ये सारे संगठन है, इन्होंने तीस तीस और चालीस चालीस और पचास पचास साल तक पूरी मेहनत की है, सारे काम इन्होंने किए, पर एक गलती जो उन्होंने की है वो ये की है कि इन्होंने आज़ादी देने के बहाने लोगों को गुलाम बना दिया और लोगों को आपस में मिलने से रोक दिया। और जो खर्चा आया उस खर्चे को पर्सनल इस्तेमाल में लेने लगे और अपनी मर्ज़ी से खर्च करने लगे, वो संघ की मर्ज़ी से खर्च नहीं हुआ। ये दो चार जो कमियाँ इनकी हैं, ये उनको दूर नहीं कर रहे हैं, इनको बहुत कहा दूर कर लो, अब से नहीं कह रहे हैं, छह साल से आठ साल से दो हज़ार बारह तेरह से कह रहे हैं, या ऐसे करो ऐसे करो ऐसे करो। जो 2000 जो 1911 में 2019 के अंदर जो 8 नवंबर को जो रेजोल्यूशन पास हुआ था, उसमें ये बात तय हुई थी कि भाई हमारा एक सेंट्रलाइज सिस्टम होना चाहिए, सारे लोग एक सेंटर में होने चाहिए, हमारा सबका जो पैसा है, जो चंदा हम देते हैं, वो एक जगह इकट्ठा होना चाहिए, उससे सारे लोग काम चलाएँ, उससे काम चलाएँ, उससे धम्म वाले भी अपना काम चलाएँ, उससे संघ वाले भी अपना काम चलाएँ, उससे ये जो पढ़ाई वाले वो भी अपना काम चलाएँ, उससे जो नौकरी पेशे लोग हैं वो भी अपना काम चलाएँ, पर वो सेंट्रलाइज सिस्टम होना चाहिए। जिनको बुद्ध विहार बनाना है वो भी वहाँ से आए, जिनको Ambedkar भवन बनाना है वो भी आए, पर ये सेंट्रलाइज होना चाहिए। शाखाएँ इसकी दस हज़ार हो जाए, एक लाख हो जाए, कोई बात नहीं, पर सिस्टम सेंट्रलाइज होना चाहिए। वो केंद्रीयकृत सिस्टम के लिए कोई तैयार नहीं हुआ। कोई भी संगठन आपस में इकट्ठे होकर केंद्रीयकृत प्रणाली, सेंट्रल सिस्टम बनाने के लिए, सेंट्रल प्रणाली बनाने के लिए तैयार नहीं हुए, क्योंकि अगर सेंट्रल प्रणाली बनती है और पैसा एक जगह इकट्ठा होता है और सारे लोग एक जगह इकट्ठे होते हैं तो नेतागिरी खत्म हो जाती है। पर नेतागिरी नहीं खत्म करना चाहते, हर आदमी अपने अकाउंट रख, रखना चाहता है, ये दिक्कत है। इसलिए जितने भी संगठन के लोग हैं उनको लगातार लगातार दो दिन अभी है हमारे पास में, उन सबको ये कहना है कि भाई तुम्हारे पास में कोई और जगह हो बैठने की जहाँ इकट्ठे हो सके तो वो बताओ, तुम्हारा इकट्ठा होने का मन है तो बताओ, तुम्हारा इकट्ठा होने का मन नहीं है तो तो बताओ, और तुम्हारे मन में क्या चल रहा है वो बताओ। तुम क्लियर करो बात को, क्योंकि समय नहीं है, समय बड़ा कम है। ये गोलमोल बात है और गोलमोल भाषा मत बोलो, क्योंकि एक आदमी ने अभी अभी क्या किया, बहुत सारे फ़ोटो डाले, उसने कुछ स्टूडेंट्स हैं उनको ट्रेनिंग दी तीन दिन की, बहुत बढ़िया काम किया, ट्रेनिंग दी। तो मैंने उससे ये पूछा, अरे भाई तुमने इनको ट्रेनिंग दी है, और भी तो लोग हैं जो स्टूडेंट्स को ट्रेनिंग देते हैं। कह रहे हाँ जी और भी लोग हैं, उन्होंने भी स्टूडेंट्स की विंग बना रखी है, वो स्टूडेंट्स को ट्रेनिंग देते हैं। कुछ लोगों ने छात्रों के संगठन अलग अलग बना रखे हैं। भाई छात्र तो सीधे साधे बच्चे होते हैं, उन्हें तो पता नहीं होता। क्या तुमने छात्रों को ये बताया कि छात्रों के भी दस हज़ार संगठन बना रखे हैं? क्या तुमने ये बताया कि भाई तुमको हम जो कैडर दे रहे हैं, सिखा रहे हैं, तो तुम्हारे हमने टुकड़े कर दिए हैं? क्या तुमने छात्रों को ये बताया कि ये छात्र अलग अलग संगठन के हैं, वो छात्र अलग संगठन के, वो छात्र अलग संगठन के हैं, ये वाले छात्र अलग झंडा पकड़ेंगे, वो वाले छात्र अलग झंडा पकड़ेंगे, वो वाले स्टूडेंट अलग झंडा पकड़ेंगे। अरे भाई तुम स्टूडेंटों को बांट क्यों रहे हो? तुम कैडर दे रहे हो, उनको समझा रहे हो, जागृत कर रहे हो, अच्छी बात है, पर साथ साथ तुम उनके टुकड़े भी तो कर रहे हो। तुमने अपना झंडा पकड़ा दिया, तुमने अपनी वर्दी पहना दी और तुमने कहा हमने तो उनको सिखाया तो हमारे साथ रहेंगे। भाई ये क्या किया तुमने? तुम उनको सिखाओ पढ़ाओ, ये तो तुम्हारी ज़िम्मेदारी बहुत अच्छी है, पर उनको ये भी तो बताओ कि जितने भी स्टूडेंट भारत में समण हैं वो सारे भाई हैं और तुमको इकट्ठा होकर रहना है।
अगर तुमने उनको इकट्ठा रहने के लिए नहीं बोला और तुमने उनको दिमाग में ये बात नहीं डाली कि सारे समण हमारे, तो वो तो अलगाव पैदा करेंगे, वो तो अलग अलग हो जाएँगे, वो तो अलग अलग संगठन में अपना करेंगे। तुमने उनको पद दे दे दिए, तुमने वहाँ पद दे के तुमने उनको पदाधिकारी बना दिया। और पदाधिकारी के साथ कंडीशन ये है कि पदाधिकारी अपने संगठन की जान देता है और दूसरे संगठन को गोली मारता है। तो भाई ये दूसरे संगठन से जाके लड़ेगा, उसको गोली मारेगा और अपने संगठन को बचाएगा, तो तुमने तो अलगाव पैदा कर दिया, तुमने तो स्टूडेंट को सिखाने से पहले ही खत्म कर दिया, मार दिया, तुमने ये क्या किया? इसलिए कैडर तो दो, सिखाओ तो, जनजागृति तो करो, पर उसको साथ साथ ये भी बताओ कि जितने समण के संगठन है वो सारे हमारे हैं, जितने भी स्टूडेंट हैं वो सारे हमारे हैं, जितने भी बच्चे हैं वो सारे हमारे हैं, हम सब एक हैं, एक परिवार के हैं। अगर ये सिखाते हो तो, तो कामयाबी है, और खाली ये सिखाते हो कि मेरी वर्दी पहन ले और मेरा झंडा उठा ले और मेरा पदाधिकारी और मेरा संगठन है, तो आपने तो उसको इकट्ठा करने से पहले ही तोड़ दिया। इसलिए समण संघ उनके लिए जहर हो रहा है, क्योंकि समण संघ तो कहता है बार बार, भाई अब तोड़ना नहीं है, अब इकट्ठे होना है और इकट्ठे चलना है और इकट्ठे आना है। इसलिए आप हर उस व्यक्ति से जो कहीं ना कहीं संगठन में काम करता है, किसी संगठन का पदाधिकारी है या किसी संगठन के लिए वो फीडिंग करता है, वहां पैसा देता है या जाता है आता है, उसको ये कहो, उसको बार बार ये कहो कि मेरे को एक जगह बता दे पूरे भारत में जहां तू इकट्ठा होकर बैठ सकता है, और एक मंशा बता दे कि तेरी क्या मंशा है कि तू इकट्ठा होना चाहता है या नहीं चाहता है। और अगर तेरी मंशा तुझे समझ में नहीं आती और तुझे समझ में नहीं आता कि इकट्ठा होना बहुत जरूरी है, तो मुझसे सुन कि जब तक हम इकट्ठे नहीं होंगे हम जीतेंगे नहीं, जब तक हम जुड़ेंगे नहीं हम बचेंगे नहीं, जब तक सारे लोग एक साथ नहीं आएंगे हमारे अधिकार नहीं बचेंगे। सत्तर साल से हमारे अधिकार इसलिए गए हैं कि हम इकट्ठे नहीं हुए। अगर हम खाली इकट्ठे हो जाते और कुछ नहीं करते तो भी हमारे अधिकार वैसे के वैसे रहते। फिर बाबा साहब के लिए हमें शर्मसार नहीं होना पड़ता कि हमारा कारवां पीछे चला गया। अभी तो कारवां खत्म है। इसलिए जुड़ेंगे, जीतेंगे और जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी करेंगे। पंद्रह मई के लिए ये बात उनके दिमाग में खास तौर से डालो कि भाई हमारे पास में और कोई जगह नहीं है, या तो तू जगह बता दे या हमारी जगह आ जा, या तो तू बता कि हमें कहाँ आना है हम आ जाते हैं, या हम बता रहे हैं तुझे कि यहाँ आ जा, यहाँ आना है। पर बात साफ कर ले, क्योंकि हमारे पास में समय नहीं है। ये जो तुम ड्रामेबाजी कर रहे हो और जो लोगों को भड़का रहे हो, इससे कोई फायदा नहीं होने वाला है। तुम भी खत्म हो जाओगे और हमें तो खत्म कर ही दिया है। इसलिए जिद्द है हमारी जुड़ने की, सारे लोग मेहनत करें। बहुत बढ़िया चल रहा है मूवमेंट, बहुत बढ़िया चल रही है। इतनी जल्दी इतनी मूवमेंट कहीं पूरी दुनिया में होती नहीं है। आप लगातार लगे रहो, सच्चे मन से लगे रहो, अच्छे मन से लगे रहो और बेफिक्र होकर लगे रहो। इस बार मूवमेंट आपकी किसी भी हालत में व्यक्तिगत नहीं होगी, मूवमेंट संघ के हाथ में रहेगी। संघ संघ का मालिक होता है, संघ ही रहेगा। लोग आते रहेंगे, जाते रहेंगे, उसकी चिंता मत करना। ये संघ की गारंटी होती है। धन्यवाद।
आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Dhammam saranam gacchami.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saranam gacchami.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saranam gacchami.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saranam gacchami.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saranam gacchami.
Dutiyampi dhammaṃ saranam gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saranam gacchami.
Dutiyampi saṅghaṃ saranam gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saranam gacchami.
Tatiyampi buddhaṃ saranam gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saranam gacchami.
Tatiyampi dhammaṃ saranam gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saranam gacchami.
Tatiyampi saṅghaṃ saranam gacchāmi.
Sādhu, sādhu, sādhu.